A very good morning to everyone. आज एक बार फिर से हम लोग श्रीलंका की स्थिति के बारे में चर्चा करने वाले हैं इस एडिटोरियल में। और आज थोड़ी सी न्यूज़ पॉजिटिव है श्रीलंका के बारे में, इसलिए आपको समझना है कि आखिर पूरा का पूरा मामला क्या है और भारत को इस परिस्थिति में श्रीलंका के साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए, क्या श्रीलंका के साथ आगे उसकी मदद के लिए जाना चाहिए या इसके लिए क्या होना चाहिए, इन सब बातों की चर्चा हम लोग इस एडिटोरियल में करेंगे। अब अच्छे संकेत क्यों हैं, इसके हेडिंग से ही समझ में आता है। क्या लिखा हुआ है? A hint of stability. A hint of stability कहने का मतलब होता है कि अभी संकेत मिल रहे हैं। हिंट का मतलब संकेत समझ लीजिए, स्थिरता के संकेत नजर आ रहे हैं, यानी अभी कुछ ऐसी परिस्थितियाँ बनी हैं जिससे लग रहा है कि वहाँ के इकॉनमी में थोड़ी सी स्थिरता आएगी। In this very editorial we shall talk about Sri Lanka's new dispensation. Dispensation का मतलब होता है सिस्टम, सिस्टम कह लो, गवर्नमेंट कह लो, है ना। तो जो नई सरकार बनी है वहाँ, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। नई जो व्यवस्था बनी है, डिस्पेंसेशन का मतलब सिस्टम, व्यवस्था भी कह सकते हैं। तो जो नई व्यवस्था बनी है उसके बारे में इस एडिटोरियल में बात होगी। क्या बात होगी? तो with a new government in Sri Lanka, India must review its opinion in extending more help. कह रहा है कि जो नई सरकार बनी है श्रीलंका में, उस मामले में भारत को अपने ओपिनियन, ऑप्शंस, सॉरी, अपने ऑप्शंस को फिर से रिव्यू करना चाहिए कि भारत को ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए, इसको फिर से विचार करना चाहिए और फिर आगे मदद करने के लिए आगे आना चाहिए। As a leader who the lone member of his party in parliament, Ranil Wickremesinghe, can only see his victory in Sri Lanka's presidential election on Wednesday as a political windfall. कहा जा रहा है कि एक लीडर के तौर पे जो कि अपने पार्टी से, अपने पार्टी से एक अकेला मेंबर है, लोन मेंबर है। लोन का मतलब होता है इकलौता, इकलौता मेंबर है अपने पार्टी से पार्लियामेंट में, जिनका नाम है Ranil Wickremesinghe। Can only see his victory, वो अपनी जीत को इस रूप में केवल देख सकते हैं कि एक तरह से प्रेसिडेंट्स के इलेक्शन में जो वेंसडे को हुआ, एज अ पॉलिटिकल विंडफॉल, यानी एक समझ लो कि अचानक से कोई वर्षा हुई। विंडफॉल का मतलब होता है अनएक्सपेक्टेड लाभ जो आपको मिलता है।
तो अचानक से एक राजनीतिक लाभ उनको मिला, इस रूप में उनको समझना चाहिए। यानी एक इकलौता मेंबर अपने पार्टी का पार्लियामेंट में है रा, रानिल विक्रमसिंघे। उनकी जो विक्ट्री हुई है श्रीलंका के प्रेसिडेंट के तौर पे इलेक्शन में वेंसडे को, इसको वो केवल एक विंडफॉल की तरह देख सकते हैं, अचानक से धन वर्षा जैसे हो जाती है वैसा देख सकते हैं, अनएक्सपेक्टेड जो परिस्थिति है वो देख सकते हैं। आगे के देखिए, हाउएवर हालांकि the position comes with a crown of thorns. हालांकि जो पोजीशन आता है वो किसके साथ आता है, ये जो मुकुट होता है ना, थ्रोन्स होता है, उसके साथ आता है। यानी जब उसको सत्ता मिल जाती है तब पावर आता है, ऐसा कम कर लीजिए। His first challenge will be to reach out the to the people including the protesters in Colombo demanding his resignation. तो सबसे पहले तो उनको उन लोगों तक पहुंचना होगा, उन लोगों को समझाना होगा जो कि प्रोटेस्ट कर रहे हैं और उनका ही रेजिग्नेशन मांग रहे हैं, which is something politicians usually do before they win an election. ये कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि पॉलिटिशियंस करते हैं जब चुनाव जीतने से पहले, नॉट आफ्टर, उसके बाद नहीं। Building credibility with them will require distancing himself from the very faction of the ruling SLPP backed by Mahinda Rajapaksa that won him the elections. कह रहा है कि अगर क्रेडिबिलिटी चाहिए इस सरकार को, यानी रानिल विक्रमसिंघे को अगर क्रेडिबिलिटी यानी विश्वसनीयता लानी है, क्रेडिबिलिटी का मतलब होता है विश्वसनीयता, तो इनको अपने आप को उस फैक्शन, फैक्शन का मतलब होता है गुट, यानी उस गुट से दूरी बना करके रखना पड़ेगा जो कि एस एल पी पी जो महिंदा राजपक्षे वाली पार्टी है, क्योंकि लोग वहाँ पे महिंदा राजपक्षे की सरकार से काफ़ी नाराज़ थे, इन सब परिस्थितियों के लिए उन्हें जिम्मेवार मानते हैं। तो ऐसे स्थिति में अगर विक्रम, रानिल विक्रमसिंघे को अगर क्रेडिबिलिटी यानी विश्वसनीयता बनाए रखनी है तो उन्हें महिंदा राजपक्षे के द्वारा जो बैक्ड पार्टी है, सपोर्टेड पार्टी है, उस गुट से अपने आप को अलग रखना पड़ेगा। और यही गुट है जो कि इनको इलेक्शन हालांकि जिताया है, लेकिन फिर भी इन्हें उन लोगों से दूरी बना करके रखना पड़ेगा, तभी लोग वहाँ पे इनके प्रति शांत रवैया अपनाएंगे। If he fails to satisfy the street, अगर वो स्ट्रीट में जो लोग हैं उनको अगर सेटिस्फाई करने में फेल हो जाते हैं, then general elections which Sri Lanka can barely afford at this point will be the only remaining course. कह रहा है कि अगर जो प्रोटेस्टर्स हैं उनको समझाने और सेटिस्फाई करने में रानिल विक्रमसिंघे फेल हो जाते हैं तो श्रीलंका के पास एक ही मात्र चारा रह जाएगा, वो है जनरल इलेक्शन, जो कि श्रीलंका के अभी स्थिति के अनुसार अफोर्ड करने लायक नहीं है। Elections would only further delay the task of economic rebuilding. अगर इलेक्शन होता है तो इलेक्शन के दौरान टाइम लगेगा, और ये टाइम लगेगा तो ऐसे में जो टास्क ऑफ इकोनॉमिक रिकवरी है, रिबिल्डिंग है, ये खास करके जो अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ऐसे में इसमें और देरी आ जाएगी। तो अगर इलेक्शंस होते हैं तो जो रिकवरी का समय है वो ज़्यादा लगेगा, खास करके जो अभी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है निगोशिएशंस, मतलब होता है बातचीत, समझौता, किसके साथ? आईएमएफ के साथ, for a bail out. Bail out का मतलब होता है कि जब कोई कंपनी, जब कोई बैंक, जब कोई देश दिवालिया हो जाता है तो उसकी मदद करने के लिए जो पैसे दिए जाते हैं that is called bail out. तो आईएमएफ के तरफ से जो बेल आउट मिलना है, मदद मिलनी है, उसके लिए निगोशिएशंस की ज़रूरत है और निगोशिएशंस करने के लिए लीडर की ज़रूरत है। और कोई अगर इलेक्टेड लीडर रहेगा ही नहीं तो कौन आईएमएफ के साथ उसका बेल आउट के लिए निगोशिएशंस करेगा। तो ऐसे में ज़रूरी है कि अभी जो राष्ट्रपति हैं उनको अस्थायी रहने दिया जाए। अगर इलेक्शंस तक जाएंगे तो काफ़ी समय बर्बाद होगा, जिसमें रिकवरी करने में भी काफ़ी टाइम लगेगा। In normal course the six time prime minister will be equal to the challenge. Normal course में देखें कि जो छः बार प्राइम मिनिस्टर हैं वो अभी जो चैलेंज के को सामना करने में कामयाब हैं। However, his performance over the past few months as PM has not seen him emerge with any big ideas to control the crisis. हालांकि उनकी जो परफॉर्मेंस रही है, यानी राष्ट्रपति बनने से पहले कुछ महीने पहले से वो प्रधानमंत्री हैं वहाँ के, तो जब प्राइम मिनिस्टर थे उस तौर पे कोई ऐसा आइडिया वो लेकर के नहीं आए जो कि क्राइसिस को कंट्रोल कर सके। A combination of the fall in domestic production, जो कमी क्या क्या इसमें प्रॉब्लम्स थी जिसके वजह से क्राइसिस है कि जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन था उसमें कमी आई है, टैक्स रेवेन्यूज़ में कमी, रेमिटेंसेस यानी दूसरे देश से आने वाले डॉलर्स पैसे उसके भी कमी हो गई है, and currency reserve signals that the road out of this economy through will be arduous. कह रहा है कि करेंसी का जो रिजर्व्स है ये सब चीज़ें सिग्नल करती हैं। सिग्नल का मतलब क्या हुआ? सिग्नल का मतलब इशारा करना, दर्शाती हैं कि हमारा एक तो श्रीलंका का डोमेस्टिक प्रोडक्शन नीचे चला गया है, टैक्स रेवेन्यूज रेमिटेंसेस सारे नीचे हैं, करेंसी का वैल्यू भी गिरा हुआ है। ये सब चीज़ें सिग्नल करते हैं कि जो रास्ता है ना इकोनॉमिक रिकवरी का वो आर्डस है। आर्डस का मतलब क्या होता है? कांटों से भरा हुआ, कष्ट से भरा हुआ, इतना आसान नहीं है कि रिकवर कर जाए।
In addition, President Wickremesinghe and whoever fills his position as Prime Minister will have to make many more unpopular decisions once the IMF negotiations are concluded. कह रहा है कि दूसरी तरफ प्रेसिडेंट विक्रमसिंघे और जो भी उनके जगह पे अभी प्रधानमंत्री से राष्ट्रपति बने हैं, तो प्रधानमंत्री की कुर्सी खाली हो गई वहाँ पे, तो जो भी उनके जगह पे प्राइम मिनिस्टर बनेंगे उनके लिए होगा कि बहुत सारे अनपॉपुलर डिसीजन लेने पड़ेंगे। हो सकता है कि पॉपुलर डिसीजन नहीं हो, अनपॉपुलर डिसीजन हो लेने पड़ेंगे एक बार उनका आईएमएफ के साथ निगोशिएशन हो जाता है तो। And the bail out stipulations and conditions spelled out, और जो बेल आउट का जो स्टिपुलेशन है, स्टिपुलेशन का मतलब होता है एक तरह का कंडीशन, शर्त, एंड कंडीशंस होता ही है, उसको अगर स्पेल आउट कर दें यानी उसको बताया जाए कैसे कैसे इसको लेना है, ये पता चल जाएगा। तो New Delhi will also have to review its options. अब भारत की सरकार को, जिसको न्यू दिल्ली कहा गया है यहाँ पे, उसको भी अपने ऑप्शंस को रिव्यू यानी पुनः उसे पे मंथन करने की ज़रूरत है। Given the proximity and as external affair ministers S Jaishankar told an all party meeting on Tuesday, the government will naturally worry about the spill over from Sri Lankan situation. कह रहा है कि जो प्रॉक्सिमिटी है, जो संभावनाएं हैं, उसके ऊपर external affair minister S Jaishankar ने बात किया है ऑल पार्टी मीटिंग में ट्यूसडे को। उन्होंने कहा है कि भारत के लिए नेचुरल है कि ये चिंता करेगा कि श्रीलंका के जो सिचुएशन है वो फैले नहीं ज़्यादा। स्पिल ओवर का मतलब फैलना होता है, स्प्रेड करना। The Modi government has adopted three pronged strategy. Three pronged strategy कहने का मतलब होता है तीन तरफा, जिसमें है एक्सप्रेसिंग सिंपैथी पहले with the people of Sri Lanka, Sri Lanka के लोगों के साथ सहानुभूति प्रकट करना, and their quest for stability and economy economic recovery, और उनकी जो क्वेस्ट है, क्वेस्ट का मतलब होता है जो एक तरह से कर, स्पर्धा है, सर्च है, तो सर्च कर रहे हैं इकोनॉमिक रिकवरी की, तो उसमें मदद करना थ्रू ड्रामेटिक डेमोक्रेटिक मीन्स, एक लोकतांत्रिक तरीके से, और एक्सटेंडिंग अनप्रेसिडेंटेड फाइनेंशियल असिस्टेंट और अभूतपूर्व, अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है अभूतपूर्व, यानी जो पहले इससे ऐसा नहीं हुआ था। तो अनप्रेसिडेंटेड फाइनेंशियल असिस्टेंट यानी अभूतपूर्व जो फाइनेंशियल असिस्टेंट मतलब सहायता हो गया, आर्थिक सहायता भी मुहैया कराया जा रहा है। तो तीन तरह से श्रीलंका की मदद की जा रही है। पहला तो उसके प्रति लोगों के प्रति सिंपैथी जाहिर कर रहा है, जो कि चाह रहे हैं कि वहाँ पे इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक तरीके से, फिर उनको हेल्प करके, और credit lines and essential food, fuel और medicine worth US 3.8 billion since January 2022। जनवरी 2022 से अब तक 3.8 बिलियन की जो राशि है <clears throat> डायरेक्टली मदद के तौर पे दिया गया है श्रीलंका को। And distancing itself from the Rajapaksas, और भारत की सरकार है राजपक्षा, जिससे लोग वहाँ के उदास हैं, नाराज़ हैं, उनसे दूरी बना करके रखे हुए हैं Bharat. The policy has reaped dividends, यानी इस पॉलिसी जो भारत ने ट्रिपल पॉलिसी अपनाया, जिसका रीप का मतलब होता है फ़ायदा होना, यानी इसका डिविडेंड्स भी सामने आया, यानी इसका फ़ायदा भी हुआ। In public goodwill in Sri Lanka for India, Bharat के लिए वहाँ के लोगों के, के मन में एक अच्छी भावना आई, गुडविल आया भारत के प्रति, particularly in comparison to other partners such as China that have only provided humanitarian and worth approximately 74 million dollar. कह रहा है कि खास करके जो पड़ोसी देश हैं और भी उसके जो पार्टनर्स हैं उससे भारत की छवि और अच्छी रही है, खासकर चाइना के कंपैरिजन में। चाइना केवल 74 मिलियन डॉलर ही हेल्प कर पाया। And do not and not much else by way of credit lines and debt restructuring and deferrals of repayment this year. China यहाँ तक कि जो कर्ज दिए हुए हैं श्रीलंका को, उसको रीस्ट्रक्चर करने के लिए तैयार नहीं है। डेफरल्स का मतलब होता है टालना, यानी जो पेमेंट है उसको टालने के लिए भी तैयार नहीं है कि बाद में दे देना। तो एक केवल 74 मिलियन डॉलर देकर के खुश हो गया। It is significant that India's first reaction to Mister Wickremesinghe's election was un-, understated. ये भी बहुत, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि भारत के तरफ से जो विक्रमसिंघे के इलेक्शन को लेकर के, यानी उनका जो राष्ट्रपति पे चयन हुआ है उसको लेकर के जो स्टेटमेंट आया था वो अंडर स्टेटेड था, यानी इसको अवॉइड किया गया, ज़्यादा इसके बारे में बोला नहीं गया, है ना, ना क्या होगा क्या नहीं होगा इस पे भारत सरकार ने कुछ भी नहीं बोला।
Given the uncertainty still surrounding the government, ऐसा इसलिए किया क्योंकि अभी भी अनिश्चितता बनी हुई है कि सरकार रहेगी या चली जाएगी, इसलिए भारत इसके प्रति कुछ ज़्यादा बोला नहीं। हाउएवर, हालांकि, if the new government is to have a chance at overcoming the odds, हालांकि अगर नई सरकार को मौका मिलता है कि इस ओड्स, ओड्स का मतलब जो विषम परिस्थिति है उससे काबू पाने का, ओवरकम का मतलब होता है काबू पाना, काबू पाने का, New Delhi support bilaterally and internationally will be essential. तो ऐसे में भारत सरकार की तरफ से इसका सपोर्ट द्विपक्षीय तौर पे या इंटरनेशनल लेवल पे ये ज़्यादा ज़रूरी होगा। And the Modi government must decide if continuing its policy of distance from the leadership will achieve its objectives with its close neighbour in the months ahead. और मोदी सरकार को ये डिसाइड करना चाहिए कि जो इसकी पॉलिसी रही है of distance from the leadership, leadership से डिस्टेंस बना कर के रखने की, ये अचीव करेगा, इसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो इसके गोल हैं, उसको ये अचीव करेगा। With its close neighbour in the months ahead, अपने जो सबसे नज़दीक का नेबर है आने वाले समय में, आने वाले मंथ्स में इसको फ़ायदा करेगा। यानी कुल मिलाकर के ये कहें कि विक्रमसिंघे जो वहाँ के पहले प्रधानमंत्री अभी थोड़ी देर पहले बने थे, उनका प्रमोशन हो गया है, वहाँ के राष्ट्रपति बन गए हैं। ऐसे में उम्मीद लगाई जा रही है कि स्टेबिलिटी आएगी और स्थिति सुधरेगी। हालांकि कई प्रोटेस्टर्स अभी भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं और सरकार के खिलाफ नारेबाजी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि विक्रमसिंघे जो राष्ट्रपति बनाए गए हैं उसमें भी सपोर्ट जो राजपक्षे की पार्टी किया है उसके द्वारा बैक्ड किए गए हो और किसी भी तरह के हेल्प राजपक्षे की तरफ से हो, वो इनको बर्दाश्त, लोगों को बर्दाश्त नहीं है। ऐसे में अब इनके सामने चैलेंज ये होगा कि लोगों को कैसे समझाते हैं, मनाते हैं, और नहीं समझा पाएंगे तो एक ही रास्ता बच जाएगा इलेक्शन का। और श्रीलंका की स्थिति इतनी अच्छी नहीं है कि थोड़ा टाइम लगे और इलेक्शन करवाए आराम से। ऐसी स्थिति अगर बनती है तो श्रीलंका को और भी कई दिनों तक जो स्थिति है उससे भी भयावह स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले एडिटोरियल में। Till then good bye and take care.